आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी Paneer chilli. नमस्ते, jyotikipakshala में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगेगी तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पेज को भी फॉलो कर लीजिएगा। और ये Paneer chilli बड़े और बच्चे सभी को बहुत पसंद आते हैं।
पनीर अच्छा लगा? कितना अच्छा? कितना अच्छा लगा पनीर?
तो अच्छा लगा।
दो अच्छा लगा। और चाहिए? अब नहीं चाहिए?
चाहिए।
चाहिए।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है, इसे काट लिया है। इसमें हम डालेंगे ये एक चम्मच अदरक लहसुन कूट करके मैं डाल रही हूँ। आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं। साथ में दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, एक चम्मच मैदा, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और फिर एक चम्मच रेड चिली सॉस डालेंगे। आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे और हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। पनीर पे सारा मसाला जो हमने डाला है उसको अच्छे से कोट करने के लिए दो चम्मच यहाँ मैंने पानी का यूज किया है ताकि सारा कॉर्नफ्लोर, मैदा सब पनीर के ऊपर कोट हो जाए। मिक्स कर लेंगे और इसको छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। और तब तक हम सब्जियाँ देख लेते हैं। ये मैंने एक टमाटर लिया है जिसका बीज का पार्ट हटा दिया है। एक कैप्सिकम है जिसको बड़ा बड़ा टुकड़ा में काट लिया। एक सफ़ेद वाला प्याज है, एक नॉर्मल प्याज है। बड़ा बड़ा पार्ट को मैंने टुकड़ा में उधर रखा है और छोटा छोटा पार्ट को इधर लहसुन और अदरक के साथ में चॉपर में चॉप कर दूँगी। ये देखिए इस टाइप से, या फिर कूट लेंगे, दरदरा पीस लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और इसमें सारे पनीर को एक एक करके अलग-अलग डालेंगे और सेलो फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप चाहे तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं या फिर बिना फ्राई किए हुए भी बना सकते हैं, वैसे भी बहुत टेस्टी बनता है। तो बस इसे चला लेंगे थोड़ी देर, एक से दो मिनट छोड़ करके। बस इतना ही करेंगे, ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब निकाल लेते हैं। तो ये देखिए सारा हमने निकाल लिया है। अब क्या करेंगे ना, इसी तेल में फुल फ्लेम पे हम एक मिनट के लिए कैप्सिकम को भी भुनेंगे फुल फ्लेम पे।
और फिर निकाल लेंगे। और इसी तरह से फुल फ्लेम पे ही बड़ा बड़ा टुकड़ा जो हमने प्याज का काटा था ना, उसे भी भुनेंगे। फिर इसे भी निकाल लेंगे। और फिर कढ़ाई में तेल थोड़ा ज़्यादा है तो निकाल लेते हैं। और फ़ौरन डालने से पहले ना हम दो चम्मच कॉर्नफ्लोर को और साथ में स्वाद के अनुसार नमक और एक चुटकी फ़ूड कलर है, ये ऑप्शनल है बिल्कुल, आप रख भी सकते हैं और नहीं भी, बस कलर आता है, थोड़ा दिखने में अच्छा लगता है। मिक्स करके रख लेंगे और फिर हम सेम कढ़ाई में तेल गर्म करके और हमने जो बारीक चॉपर में चॉप कर लिया था ना अदरक, लहसुन और प्याज को, उसको डालेंगे और फिर एक मिनट तक भूनेंगे। हल्का सा इसका इसका कच्चापन निकल जाए, फिर हम इसमें टमाटर डाल देंगे। कैप्सिकम प्याज को तो पहले ही हमने भून लिया है। साथ में अब हम डालेंगे हरा मिर्च। तो हरा मिर्च आप चाहे तो बारीक काट के भी डाल सकते हैं, मैं बच्चों के कारण बड़ा बड़ा टुकड़ा रखती हूँ। अब हम एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस, एक चम्मच रेड चिली सॉस, साथ में एक चम्मच टोमेटो केचप, एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा सोया सॉस डालेंगे, मिक्स कर लेंगे और एक चम्मच विनेगर, इसे भी मिक्स कर लेंगे। और फिर हमने जो घोल तैयार किया था ना कॉर्नफ्लोर का, उसको धीरे धीरे डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि लम्स ना पड़े। और एक से दो उबाल आएगा ना, उसके बाद हम इसमें फ्राई किया हुआ प्याज, कैप्सिकम, पनीर सबको डाल देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और ये सभी ना हम फुल फ्लेम पे करेंगे। अब हम आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, ब्लैक पेपर पाउडर डाल देंगे। तो ये देखिए, अगर ग्रेवी आपको ज़्यादा रखना हो ना पनीर का, तो थोड़ा सा पानी और और डाल सकते हैं। सूखा रखना हो तो पानी कम कर दीजिए और फ्लेम को लो करके दो से तीन मिनट के लिए इसको पका लेंगे। दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए तो लगभग तैयार ही है। तो अब हम इसमें हरा धनिया छिड़क देंगे ऊपर से, मिक्स करेंगे।
और फिर गैस ऑफ़ करके एक से दो मिनट के लिए और कवर करके छोड़ देंगे। दो मिनट के बाद ये देखिए बहुत ही टेस्टी Paneer chilli बनके तैयार है। ना बहुत सूखा है, ना बहुत ज़्यादा ग्रेवी है। इसे आप रोटी के साथ, नान, कुलचा, राइस किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं। साथ में हम ऊपर से थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन डालेंगे। तो ये देखिए तैयार है, बहुत ही टेस्टी Paneer chilli और सभी को पसंद आते हैं, बच्चों को तो बहुत ज़्यादा। मेरा बाबू पहले से ही तैयार रहता है खाने के लिए।
कैसा लगा बेटा? पनीर अच्छा लगा? कितना अच्छा? कितना अच्छा लगा पनीर?
दो अच्छा लगा।
दो अच्छा लगा। और चाहिए? अब नहीं चाहिए?
चाहिए।
चाहिए।
हाँ।
तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय राम जी की।